हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस लेक्चर में बात करेंगे कोटा यूनिवर्सिटी के Syllabus और Course Scheme की, और हमारा सब्जेक्ट होगा Geography, और हम देखेंगे बीए पार्ट टू का Syllabus और Course Scheme। तो देखते हैं, पहले Course Scheme देखते हैं। तो बीए पार्ट टू में आपके तीन पेपर हैं Geography में, पेपर वन, पेपर टू और प्रैक्टिकल। पेपर वन है वो है मानव एवं आर्थिक भूगोल, दूसरा पेपर है Geography ऑफ राजस्थान या राजस्थान का भूगोल, और तीसरा आपका है प्रायोगिक पेपर, प्रैक्टिकल एग्ज़ाम। टोटल जो मार्क्स हैं वो हैं आपके 200। पेपर वन आपका है सेवेंटी फाइव मार्क्स का, मानव एवं आर्थिक भूगोल जो है। पेपर टू जो है आपका राजस्थान का भूगोल, ये भी है सेवेंटी फाइव मार्क्स का। ये दोनों थ्योरेटिकल पेपर हैं। और इसके अलावा जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है आपका वो होगा पचास नंबर का। तो टोटल मार्क्स हो गए आपके 200, 150 थ्योरी हो गई और 50 मार्क्स के हो गए प्रैक्टिकल्स। अब थ्योरी पेपर में मिनिमम पासिंग मार्क्स जो हैं आपको दोनों में मिला के 54 मार्क्स लाने होते हैं, ये मिनिमम पासिंग मार्क्स हैं। और प्रैक्टिकल में आपको मिनिमम 18 मार्क्स चाहिए होते हैं। जो पेपर वन है आपका ड्यूरेशन है एग्ज़ाम का, इसका तीन घंटे का है। पेपर टू का भी तीन घंटे का है। इसमें छोटे क्वेश्चंस आते हैं तुम्हारे, अति लघुत्तरात्मक आते हैं, लघुत्तरात्मक आते हैं और निबंधात्मक प्रश्न आते हैं। उनकी मैं Syllabus के बाद में बात करूंगा कि कौन से सेक्शन से किस टाइप के क्वेश्चंस कितने कितने आते हैं। और रही बात प्रैक्टिकल्स की, तो प्रैक्टिकल में आप में फील्ड सर्वे भी है और नॉर्मल सर्वे भी है। तो इसका जो ड्यूरेशन है एग्ज़ाम का वो छः घंटे का है और ये है आपका फिफ्टी मार्क्स का। तो अभी हम बात करते हैं Syllabus की, पेपर वन और पेपर टू दोनों की। तो जो आपका पेपर वन है, पेपर वन जो है second year BA part two का, वो है मानव एवं आर्थिक भूगोल, मानव भूगोल एवं आर्थिक भूगोल। इसमें टोटल आपके पांच सेक्शंस हैं। पांच सेक्शंस में दो सेक्शन जो हैं वो मानव भूगोल के हैं और जो तीन सेक्शन हैं वो आपके आर्थिक भूगोल से रिलेटेड हैं। तो ये है आपका Syllabus। Syllabus में इकाइयाँ हैं, इकाई एक, इकाई दो, इकाई तीन, चार और पाँच। तो इकाई एक जो है आपकी यूनिट वन जो है उसमें पहला जो सेक्शन है, पहला जो यूनिट है उसमें है मानव भूगोल की प्रकृति, विषय वस्तु और मानव भूगोल के प्रमुख सिद्धांत। तो मानव भूगोल की परिभाषा देखेंगे इसमें हम, उसकी विषय वस्तु देखेंगे, अन्य जो विषय हैं भूगोल या अन्य जो भी विषय हैं, मानविकी हो गई या अन्य जो विषय हो गए, उनसे मानव भूगोल का क्या रिलेशन है वो देखेंगे। इसके अलावा इसमें है मानव भूगोल के तीन सिद्धांत, मानव भूगोल में जिन भूगोलवेत्ताओं का प्रमुख योगदान रहा उनमें से हम तीन का देखेंगे इसमें। इसमें है Vidal de la Blache, Jean Bruns और एल्सवर्थ हंटिंगटन। इसमें से विडाल डी ला ब्लाश और जीन ब्रून्स हैं वो फ्रांसीसी भूगोलवेत्ता थे जिन्होंने संभववाद का समर्थन किया। और जो एल्सवर्थ हंटिंगटन हैं वो आपके निश्चयवादी हैं, अमेरिकन भूगोलवेत्ता हैं, इनका भी हम योगदान इसमें देखेंगे। इस सेक्शन में एक जो अलग टॉपिक है वो है विश्व की जनसंख्या। इसमें हम जनसंख्या का पैटर्न देखेंगे, प्रतिरूप देखेंगे, विश्व वितरण देखेंगे, जनसंख्या पिरामिड्स के बारे में बात करेंगे, विश्व के प्रमुख जनसंख्या प्रदेशों की बात करेंगे और जनसंख्या से रिलेटेड जो समस्याएँ विकसित, विकासशील या अल्प विकसित देश जो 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 महसूस कर रहे हैं या उनकी जो समस्याएं हैं जनसंख्या से रिलेटेड, इसमें बेसिकली जनसंख्या और संसाधनों का जो अनुकूलतम उपयोग कैसे कर सकते हैं, कहाँ कहाँ हो रहा है, ये सब देखेंगे। अनुकूलतम जनसंख्या सिद्धांत की हम इसमें बात करेंगे। डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी जो है जनस जनसांख्यिकी संक्रमण सिद्धांत, उसकी बात करेंगे। इसके अलावा इसमें डेमोग्राफिक ट्रांजिशन डेमोग्राफिक डिविडेंड या जननांकीय लाभांश की भी हम बात करेंगे। दूसरा जो सेक्शन आता है वो है आपका मानव, इसमें दो टॉपिक हैं, एक मानव प्रजातियों के बारे में है और दूसरा प्रमुख मानव जनजातियों के बारे में है। तो मानव प्रजाति की संकल्पना क्या है, मानव प्रजातियों का वर्गीकरण कैसे करते हैं, उसके क्या क्या आधार हैं, प्रमुख प्रजातियां कौन कौन सी हैं, प्रजातियों का डिफ्यूज़न कैसे हुआ, विसरण कैसे हुआ, ये सब हम इसमें देखेंगे। प्रमुख जनजातियों में Syllabus में हमारे हैं एस्किमो, पिग्मी, बुशमैन, ये ये हैं। इसके अलावा भारत की दो प्रमुख जनजातियां गोंड गोंड और नागा, इनका हम अध्ययन करेंगे। तो इसको जब हम पढ़ेंगे तो इसमें हम देखेंगे कि ये जनजातियां कहाँ पाई जाती हैं, वहाँ की वातावरणीय दशाएं कैसी हैं, इन इन आदिम जनजातियों ने वातावरण के साथ अपने आप को कैसे समायोजित किया है, ये कौन कौन सी आर्थिक गतिविधियाँ संपादित करते हैं, यदि कोई स्पेशल गतिविधि संपादित करते हैं तो उसको संपादित कैसे करते हैं, आज के टाइम पे इन इन ये जो जनजातियाँ हैं ये अन्य विश्व से अपने आप को कैसे कनेक्ट किए हुए हैं, ये सब चीज़ों को हम देखेंगे। बेसिकली ये Syllabus में इसलिए है क्योंकि ये पर्यावरणीय समायोजन की बात करते हैं ये जनजातियाँ, क्योंकि ये अभी भी पर्यावरण, ये जिन परिस्थितियों में रह रहे हैं वो बहुत विपरीत परिस्थितियाँ हैं, बहुत विपरीत पर्यावरणीय परिस्थितियाँ हैं, तो वहाँ पर ये कैसे वातावरण से समायोजित होते हैं इसका अध्ययन करेंगे हम। तो जो आपके फर्स्ट सेक्शन में मानव भूगोल के तीन सिद्धांत हैं, उनमें एक सिद्धांत है वातावरण समायोजन का सिद्धांत। तो उस सिद्धांत को हम इससे रिलेट कर सकते हैं जनजातियों के रहन सहन से और इनके आवास और इनके आर्थिक गतिविधियों से। अब जो नीचे के तीन तीन जो वो हैं आपके तीन यूनिट्स हैं, तीन इकाइयाँ हैं, वो आर्थिक भूगोल से संबंधित हैं।
इसमें पहला है आर्थिक भूगोल की परिभाषा, प्रकृति और विषय वस्तु। सेम जैसे मानव भूगोल की परिभाषा, प्रकृति, विषय वस्तु और कार्यक्षेत्र पढ़ा था, वैसे ही हम आर्थिक भूगोल के बारे में बात करेंगे। अर्थव्यवस्था क्या होती है, उत्पादन के साधन क्या हैं, कौन-कौन से प्रमुख व्यवसाय हैं। इसमें जैसे मानव व्यवसाय सेकंड यूनिट में है तो इसमें देखेंगे हम। इसके बाद में है आपका संसाधन, प्राकृतिक संसाधन। प्राकृतिक संसाधन में इन्होंने डिटेल में नहीं दिया है, इन्होंने केवल सीधा बोला है कि मृदा, जल, वन, मृदा, जल और उनका वितरण और संरक्षण की बात करेंगे। लेकिन हम इससे, इसमें इसको ज़्यादा समझने से पहले हम देखेंगे संसाधन क्या होते हैं, संसाधन की संकल्पना क्या है, कौन से पदार्थ, कौन से गुण हैं जो एक पदार्थ को संसाधन बनाते हैं, संसाधन एक गतिक संकल्पना है तो क्यों है, संसाधनों का वर्गीकरण देखेंगे, नवीनीकरण संसाधन क्या होते हैं, अनवीकरणीय संसाधन क्या होते हैं, ऊर्जा संसाधन क्या है, ये सब हम देखेंगे। तो इनमें जो विशेष हमारा फोकस रहेगा वो रहेगा वन, मृदा और जल पे। और चूँकि ये जो संसाधन है इनमें अवनयन हो रहा है, डिग्रेडेशन हो रहा है, बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं जो ये ये संसाधन फेस कर रहे हैं, सोसाइटी जिनकी वजह से फेस कर रही है, तो इनका संरक्षण कैसे किया जाएगा, तो इसमें संरक्षण पर भी फोकस रहेगा। संसाधन में जो दूसरा सेक्शन है वो है ऊर्जा संसाधन का या शक्ति संसाधन का। उसमें सिलेबस में हमारे तीन हैं, चार हैं, कोयला, पेट्रोलियम, कोल है, पेट्रोलियम है, इसके बाद में हाइड्रो पावर है, जल शक्ति है और एटॉमिक पावर है। तो ये जब हम पढ़ेंगे संसाधन तो इसमें इनका वितरण पढ़ेंगे। सबसे पहले तो ये पढ़ेंगे कि इनके प्रमुख अयस्क कौन कौन से हैं और कौन से अयस्क की क्या विशेषता है। इसके बाद में पढ़ेंगे कि ये कहाँ कहाँ पे विश्व वितरण इनका कहाँ कहाँ पाया जाता है। साथ ही हम इनका उपयोग भी पढ़ेंगे कि इनका किन क्षेत्रों में उपयोग किया जाता है या इनका उपयोग किन उद्योगों में है, मतलब इनकी आर्थिक संभाव्यता क्या है। नेक्स्ट यूनिट है वो रिलेटेड है कृषि के साथ में। कृषि चूँकि एक प्राथमिक व्यवसाय है तो इसमें हम पढ़ेंगे कृषि, कृषि के प्रकार, प्रमुख प्रकार कौन-कौन से हैं, विश्व के कृषि प्रदेश। विश्व के कृषि प्रदेश हम जनरलाइज तरीके से पढ़ेंगे, बिल्कुल सामान्यीकृत वर्गीकरण पढ़ेंगे। इसमें विटल का वर्गीकरण ऐसे पढ़ते हैं लेकिन हमारे सिलेबस में है नहीं, तो हम उनका एक सामान्य वर्गीकरण पढ़ेंगे। इसके अलावा कुछ फसलें हैं जैसे गेहूं, चावल, गन्ना, कपास, चाय, कॉफ़ी और रबर। हम इन फसलों को पढ़ेंगे इनकी उत्पादन की भौगोलिक दशाओं के संदर्भ में, इनके वितरण के संदर्भ में और इनका उत्पादन किन किन क्षेत्रों में या किन किन देशों में इनका प्रमुख उत्पादन होता है। साथ ही ये पढ़ेंगे कि ये जो फसलें हैं इनका औद्योगिक उपयोग क्या है, क्योंकि हम जो नेक्स्ट यूनिट हमारी है वो है खनिज, खनिज और उसमें उद्योग भी हैं। तो जैसे जो एग्री एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ हैं या कृषि आधारित उद्योग हैं वो वहीं हो सकते हैं जहाँ पर ये ये जो आपके कृषि उत्पाद हैं ये उत्पादित होते हों। इसके बाद में इसी में है एक सेक्शन पशुपालन। तो पशुपालन का भी हम शॉर्ट में पढ़ेंगे कि कितने टाइप का होता है, कृषि के साथ पशुपालन होता है तो उसको क्या बोलते हैं और ये सब।
जो लास्ट यूनिट है आपका पेपर वन का मानव आर्थिक भूगोल का, वो है खनिजों का वितरण। खनिज पढ़ेंगे उसमें, खनिजों में से जो खनिज पढ़ेंगे वो है लोह अयस्क, तांबा, मैग्नीज, अभ्रक। इससे पहले हम खनिजों का वर्गीकरण पढ़ेंगे कि खनिजों को किन किन आधारों पर हम बांट सकते हैं। खनिजों के बाद में हम पढ़ेंगे औद्योगिक अवस्थिति। औद्योगिक अवस्थिति क्या होती है, कौन कौन से कारक हैं जो औद्योगिक अवस्थिति को प्रभावित करते हैं, और औद्योगिक अवस्था में अवस्थिति में हम जो या इंडस्ट्रियल लोकेशन में जो हम जिन इंडस्ट्रीज़ की लोकेशन के बारे में बात करेंगे वो होगा हमारा लोह इस्पात उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग, लुगदी एंड लुगदी एवं कागज़ उद्योग, जहाज़ उद्योग। ये चार टॉपिक हैं आपके। तो हम बात करेंगे कि ये उद्योग कहाँ कहाँ स्थापित होते हैं, इनके लिए कौन कौन सा कच्चा माल चाहिए होता है और इनका विश्व वितरण क्या क्या है, कहाँ कहाँ पर विश्व में ये उद्योग स्थापित हैं और कौन कौन सी दशाएं हैं जिनकी वजह से वो उद्योग वहाँ पर स्थापित हो रहे हैं। साथ ही हम इसमें ये भी देखेंगे कि वर्तमान समय में इन उद्योगों का विकेंद्रीकरण हो रहा है। तब ये जहाँ जहाँ पर प्रारंभ हुए थे अभी वहाँ पर कम होने लग गए हैं तथा उन जगहों पर ये स्टार्ट हो गए हैं होना जहाँ पर इनसे इनके फेवरेबल कंडीशंस नहीं हैं। तो ये विकेंद्रीकरण क्यों हो रहा है, क्या कारण है, कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जिनके कारण इन उद्योगों का विकेंद्रीकरण हो रहा है, तो हम ये बात करेंगे। विश्व के प्रमुख औद्योगिक प्रदेश पढ़ेंगे हम जनरलाइज तरीके से कि कौन-कौन से उद्योग हैं वो विश्व के कौन-कौन से क्षेत्रों में अवस्थित हैं। इसके बाद में जो लास्ट सेक्शन है वो है विश्व के प्रमुख व्यापारिक मार्ग। इसमें हम मेजर सी रूट्स की बात करेंगे, इसमें हम कैनाल्स की बात करेंगे, स्ट्रेट्स की बात करेंगे, जैसे आपका पनामा कैनाल हो गया, स्वेज कैनाल हो गया, बॉस्फोरस स्ट्रेट हो गया, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज हो गया, डेनिस स्ट्रेट हो गया, सेंट लॉरेंस सी वे जो है वो हो गया। इस इसको पढ़ते समय हम देखेंगे कि जो जो मेजर सी रूट्स हैं वहाँ पे कौन-कौन से मेजर पोर्ट्स हैं और वहाँ से कौन-कौन से उद्योगों का कौन-कौन से उद्योग वहाँ पर स्थापित हैं या किसके लिए वो पोर्ट्स फेमस है। तो ये हो गया हमारा पेपर वन, मानव एवं आर्थिक भूगोल। ऐसे ही जो दूसरा पेपर है वो है हमारा राजस्थान का भूगोल। ये भी वही है, इसमें भी पाँच यूनिट हैं आपके। ये राजस्थान पे पूरा फोकस है इस पेपर का, तो हम इसमें इस पेपर में सारा राजस्थान से रिलेटेड ही पढ़ेंगे। इस इस पे, ये पेपर भी आपका सेवेंटी फाइव मार्क्स का है, पाँच यूनिट्स हैं इसमें भी। तो जो पहली यूनिट है वो इंट्रोडक्टरी यूनिट है, उसमें है राजस्थान का निर्माण, प्रशासकीय ढांचा। ये आपका बेसिकली पॉलिटिकल जो सेटअप है राजस्थान का, उसके बारे में बात करते हैं। राजस्थान का निर्माण कैसे हुआ, कितने चरणों में हुआ, पहले कौन सा नाम बोला जाता था, बाद में क्या हुआ, तो वो जो पूरे स्टेज स्टेजेस हैं राजस्थान के निर्माण के वो पढ़ेंगे। फिर प्रशासकीय ढांचा, प्रशासन कैसे चलता है, राजस्थान में कितने ज़िले हैं, कौन से ज़िले की बॉर्डर किससे मिलती है, कितने संभाग हैं, कौन से संभाग में कौन कौन से ज़िले हैं, तो ये सब हम इसमें पढ़ेंगे। उसके बाद में जो राजस्थान का Geography, जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर, भूगर्भिक संरचना, चट्टानें कौन कौन सी हैं, किस प्रकार की चट्टानें हैं, अरावली कैसे बना, क्यों बना, जो अरावली के चट्टानें हैं वो किस टाइप की हैं। देन जो भी राजस्थान के भू आकृतिक प्रदेश हैं वहाँ की भौगोलिक भू वहाँ की भूगर्भिक संरचना, जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर कैसा है। जैसे आपका पश्चिमी मरुस्थल है तो वहाँ पर कैसे जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर है, हाड़ौती में कैसा स्ट्रक्चर है, नीचे जाने पे कैसा स्ट्रक्चर है, मैदानी भाग में कैसा स्ट्रक्चर है, जियोलॉजी कैसी है, तो वो हम इसमें पढ़ेंगे। इसके बाद में भू आकृतिक प्रदेश, भू आकृतिक प्रदेश फर्स्ट सेक्शन में भी है और आपका जो डिटेल इसका फिर से हम पढ़ेंगे फोर्थ फिफ्थ सेक्शन में, राजस्थान के भौगोलिक प्रदेश। तो ये दोनों में सेक्शन में है, तो इसको डिटेल से पढ़ना है, कितने भू आकृतिक प्रदेश हैं, किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है, वहाँ की अपवाह प्रणाली कैसी है, वहाँ की अर्थव्यवस्था किस पर आधारित है, सारा एकदम इसमें डिटेल से पढ़ेंगे। इसके बाद में जल अपवाह, राजस्थान की प्रमुख नदियाँ, आंतरिक प्रवाह की नदियाँ कौन कौन सी हैं, इसके अलावा जो भी अपवाह प्रणाली वो पढ़ेंगे। इसके बाद में जलवायु, जलवायु देखेंगे राजस्थान की, जलवायु में आपका वर्गीकरण पढ़ेंगे हम कोपेन का और ट्रिवार्था का। उसके बाद में मृदा, मिट्टियाँ कौन कौन सी पाई जाती हैं उसका वर्गीकरण देखेंगे। और उसके बाद में नेचुरल वेजिटेशन या प्राकृतिक वनस्पति कौन कौन सी पाई जाती है, तो इस सेक्शन में। तो ये काफ़ी डिटेल सेक्शन है और एग्ज़ाम में मैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में भी इस सेक्शन से काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। उसके बाद में दूसरा जो है वो है आपका कृषि पे, राजस्थान का कृषिगत स्वरूप। राजस्थान का मुख्य व्यवसाय कृषि है, तो कृषि में कौन कौन सी फसलें हैं जो हम खाद्यान्न फसलों के रूप में उत्पादित करते हैं, कौन सी व्यापारिक फसलें राजस्थान में उत्पादित होती हैं, उनका हम डिटेल में वर्णन करेंगे। इसके अलावा कृषि से रिलेटेड एक चीज़ होती है सिंचाई, तो सिंचाई के प्रमुख स्रोत क्या हैं राजस्थान में, कौन से स्रोत कितने परसेंट को कवर करता है, इनकी गहनता देखेंगे, इंटेंसिटी कितनी है इनकी। इसके बाद में जो मरुस्थलीकरण है, राजस्थान की एक प्रमुख समस्या या बोले तो भारत की एक प्रमुख समस्या मरुस्थलीकरण है। तो मरुस्थलीकरण क्या है, वेस्टलैंड व्यर्थ भूमि जो है क्या है, उसके कारण क्या है, ये सब पढ़ेंगे हम।
अब मरुस्थलीकरण को रोकने के उपाय सरकार ने किए हैं, मृदा संरक्षण के उपाय किए जा रहे हैं, तो उसके लिए जो मरुस्थल विकास कार्यक्रम, डेजर्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम था जो है आपका, उसका हम डिटेल में स्टडी करेंगे। उसका क्या स्टेटस है, अभी कितना अचीव किया है, और क्या ऑल्टरनेटिव हो सकते हैं या नई स्कीम्स जो इसके रिगार्डिंग आई हैं, कौन-कौन से सेंटर हैं, कौन-कौन से केंद्र हैं जो मरुस्थली मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए वर्तमान में कार्यरत हैं राष्ट्रीय स्तर पर और राज्य स्तर पर, उनकी हम बात करेंगे। इसके बाद में आपका पशुधन के बारे में बात करेंगे, राजस्थान के प्रमुख पशुधन कौन-कौन से हैं, पशु जनगणना के बारे में बात करेंगे, और डेयरी विकास, डेयरी विकास के लिए जो भी प्रोग्राम, जो भी कार्यक्रम चलाए गए हैं राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा सहकारी क्षेत्र में, उनकी हम इसमें बात करेंगे। तीसरी जो यूनिट है वो आपकी ऊर्जा और शक्ति संसाधनों पे है। तो इसमें जैसा हमने मानव एवं आर्थिक भूगोल में पढ़ा ऊर्जा संस ऊर्जा और शक्ति संसाधन, तो उसका राजस्थान के परिप्रेक्ष्य में हम अध्ययन करेंगे। राजस्थान में कौन-कौन से परंपरागत ऊर्जा संसाधन है वो देखेंगे, और कौन-कौन से गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधन है। इसके बाद में खनिज देखेंगे, प्रमुख खनिज कौन-कौन से हैं, प्रमुख खनिज पेटियाँ कौन-कौन सी हैं, तथा वहाँ पे कौन-कौन से प्रमुख खनिज उत्पादित होते हैं, और उन खनिजों के बाद हम देखेंगे राजस्थान के प्रमुख उद्योग। तो इसका एक सामान्यीकृत हम वो देखेंगे वितरण। जो चौथा यूनिट है वो आपका पॉपुलेशन से रिलेटेड है, राजस्थान की जनसंख्या, जननांग की संरचना और संस्कृति से रिलेटेड है। तो इसमें वही राजस्थान की जनसंख्या वृद्धि विगत दशकों में किस प्रकार से जनसंख्या वृद्धि हो रही है, इसका वितरण क्या है, जनसंख्या का घनत्व क्या है, नगरीय जनसंख्या का क्या स्टेटस है, अभी कितने प्रतिशत जनसंख्या नगरीय है राजस्थान में, तो पिछले तीन दशकों का हम इसमें अध्ययन करेंगे। साथ ही जो ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर है या व्यावसायिक संरचना है वो राजस्थान की जनसंख्या की क्या है वो भी हम देखेंगे इसमें। इसके अलावा अन्य जो क्वालिटेटिव मेजर्स हैं जनसंख्या के लिए, जैसे साक्षरता हो गया आपका, ये हम इसमें देखेंगे। अब राजस्थान की सांस्कृतिक विरासत, जैसे राजस्थान के जो मेले हैं या पर्यटन के स्कोप हैं, जो मेजर टूरिस्ट रूट्स हैं, उनकी बात करेंगे। इसके लिए राज्य सरकार ने जो जो परियोजनाएं लाई हैं या राज्य सरकार द्वारा जो प्रयास किए गए हैं उनकी बात करेंगे। ये इसमें राजस्थान की सांस्कृतिक विरासत में हम देखेंगे। प्रमुख मेले एवं त्यौहार, भू पर्यटन, ये सब देखेंगे इसमें। इसके बाद हम देखेंगे आपका राजस्थान की जनजातियाँ। तो राजस्थान की जनजातियों में हम देखेंगे भील, मीणा, सहरिया और गरसिया। ये सेम उसी प्रकार उसी पैटर्न में पढ़ेंगे जिस पैटर्न में हमने मानव एवं आर्थिक भूगोल में विश्व की जनजातियों को देखा था। तो इसमें भील, मीणा, सहरिया और गरसिया का कौन कौन से क्षेत्रों में या जिलों में ये पाए जाते हैं, क्या इनकी सांस्कृतिक विशेषताएं हैं, क्या अर्थव्यवस्था का इनकी अर्थव्यवस्था का आधार क्या है, साथ ही वर्तमान इनकी स्थिति क्या है, इनके विकास के लिए सरकार द्वारा जो प्रयास किए गए हैं उन प्रयासों की बात करेंगे। तो इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे। इकाई चार का जो लास्ट टॉपिक है वो है आपका यातायात यातायात और व्यापार। इसको हम देखेंगे राजस्थान में जो स्टेट हाईवेज़ हैं, कौन कौन से नेशनल हाईवेज़ हैं, इसके अलावा जो मेजर जितने भी ट्रांसपोर्ट के आपके मोड्स अवेलेबल हैं, एयर ट्रांसपोर्ट हो या रेल ट्रांसपोर्ट हो या रोड ट्रांसपोर्ट हो, ये हम देखेंगे। इसके अलावा इनलैंड ट्रांसपोर्टेशन यदि अवेलेबल है तो वो कहाँ कहाँ पॉसिबिलिटीज़ हैं उसकी भी हम बात करेंगे। राजस्थान के भूगोल का जो लास्ट यूनिट है, लास्ट इकाई है, वो है आपका उसमें जो है आपका राजस्थान के भौगोलिक प्रदेशों को डिटेल में पढ़ना है। उसमें आपका प्रदेश मरुस्थलीय प्रदेश हो जाएगा। इसके बाद में आपका आ जाएगा अरावली, जो आपका पर्वतीय क्षेत्र है वो। इसके बाद में पूर्वी मैदान और हाड़ौती। तो इन सब का हम विस्तार से अध्ययन करेंगे। ऑलरेडी ये वैसे सेक्शन एक में दिया गया है, लेकिन हम इसको फिर से पढ़ेंगे, इसको फिर से पढ़ेंगे इसमें यूनिट फाइव में। फिर है आपका राजस्थान की पर्यावरणीय समस्याएं। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कॉन्टेम्प्रेरी टॉपिक है। इसमें हम देखेंगे कि राजस्थान में कौन-कौन सी जो पर्यावरणीय समस्याएं हैं वो वर्तमान में हैं। तो इसमें हम प्रदूषण से लेके मरुस्थलीकरण से लेके आपके जो भूमिगत जल का जो प्रदूषण हो रहा है वो, इसके अलावा माइनिंग की वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो रहे हैं। तो ये सब जितने भी पुरानी और नई जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, जैसे क्लाइमेट चेंज की वजह से माइक्रो क्लाइमेटिक चेंज हो रहा है आपके एनवायरनमेंट में, तो सारा पर्यावरणीय समस्याओं के बारे में बात करेंगे। इनसे लड़ने के लिए क्या गवर्नमेंट कर रही है वो हम बात करेंगे। साथ ही संसाधनों का संरक्षण और प्रबंधन, उन संसाधनों में मृदा, जल, मृद वन, जल, मृदा, ये सब की हम बात करेंगे। इसके साथ साथ हम इसके साथ साथ हम बात करेंगे राष्ट्रीय उद्यान, इस राष्ट्रीय उद्यान और वन्यजीव अभ्यारण्यों की। चूँकि हमने पहले ये टॉपिक पढ़ा नहीं है तो हम आपको पहले बताएंगे कि जो आपका वन्यजीव संरक्षण है वो किस किस तरीके से किया जाता है, उसमें इन सीटू मेथड कौन कौन से हैं, एक्स सीटू कौन कौन से हैं। तो उसमें हम आपको पढ़ाएंगे राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभ्यारण्य और बायोस्फीयर रिजर्व्स। तो राजस्थान में कौन कौन से वन्यजीव अभ्यारण्य हैं, कौन कौन से बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं, इनकी हम डिटेल में स्टडी करेंगे। तो ये दोनों पेपर मिला के आपके दोनों पेपर का Syllabus जो है आपका ये है, मैंने बताया आपको। कंपटीशन के हिसाब से भी दोनों पेपर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। राजस्थान के कंपटीशन में सारे पेपर्स में ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट के आसपास वेटेज होता है राजस्थान के भूगोल का, तो पेपर टू को अच्छे से देखने की ज़रूरत है। और पेपर वन है उसका भी काफ़ी एग्ज़ाम्स में वेटेज रहता है। तो एकेडमिक्स के हिसाब से भी और कंपटीशन के हिसाब से भी दोनों पेपर काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। अब हम बात करते हैं एग्ज़ाम। एग्ज़ाम जो होता है उसमें कौन-कौन से सेक्शन से कितने क्वेश्चंस आते हैं। तो आपके जो Syllabus है उसमें आपको दे रखे हैं यूनिट या इकाई, तो कुल पाँच इकाइयाँ हैं। और आपका जो एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम में आपके तीन सेक्शन आएंगे, खंड आएंगे तीन, सेक्शन ए, सेक्शन बी और एक सेक्शन से, या सेक्शन ए, बी और सेक्शन सी। तो जो आपका सेक्शन ए होता है वो टोटल दस नंबर का होता है। सेक्शन ए दस नंबर का होता है आपका, और उस सेक्शन में आपको दस क्वेश्चन ही आते हैं। मतलब एक क्वेश्चन कितने नंबर का होता है, एक नंबर का। और ये सारे क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने होते हैं। और ये जो पांच यूनिट हैं उनमें से हर सेक्शन में आपको दो दो क्वेश्चन मिलेंगे एग्जाम में। हर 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 उससे आपको दो दो क्वेश्चंस मिलेंगे। तो हर क्वेश्चन से आपको मिल गए दो दो क्वेश्चन। तो ये हो गया आपके दस क्वेश्चंस, प्रत्येक इकाई से दो क्वेश्चन, तो दो इंटू टोटल हमारी पांच इकाइयाँ हैं तो दस क्वेश्चन हो गए। और एक क्वेश्चन का नंबर कित-, एक क्वेश्चन जो है आपका दो मार्क्स का होता है इसमें, सॉरी एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होता है। तो एक कुल अंक हो गए आपके दस। इसके बाद में आपका आता है सेक्शन टू, सेक्शन बी। इसमें आपको टोटल एक सेक्शन से, एक यूनिट से दो क्वेश्चन देते हैं वो। इसमें ऑप्शन होता है आपको और का, तो प्रत्येक इकाई से आपको एक क्वेश्चन करना है। इसका मतलब आपको कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, प्रत्येक इकाई से एक एक, मतलब पाँच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं।
और प्रत्येक क्वेश्चन का मार्क्स होता है सात सात नंबर का। तो ये आपका पैंतीस नंबर के क्वेश्चन आएंगे। ये क्वेश्चन होते हैं जो ऊपर वाले क्वेश्चन हैं, छोटे वाले, अति लघुत्तरात्मक, इसके आंसर्स आपको देने होते हैं बीस बीस शब्दों में। और ये जो पाँच क्वेश्चन आपको करने हैं, दस में से पाँच जो करने हैं, प्रत्येक इकाई से एक क्वेश्चन कर, करते हुए, इसकी वर्ड लिमिट होती है आपकी 250 शब्द। 250 शब्द। और जो लास्ट आपका सेक्शन है, उसमें से आपके चार, उसमें आपके चार क्वेश्चन आते हैं, आपको चार क्वेश्चन मिलते हैं। और उन चार प्रश्नों में से आपको कोई दो करने होते हैं। और वो जो चार प्रश्न हैं वो इन चारों पांचों इकाइयों में से किन्हीं भी चार इकाइयों से होंगे और एक इकाई से एक से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं होगा। तो इन चार में से आपको दो क्वेश्चन करने हैं। इस दो क्वेश्चन के मार्क्स आपके होते हैं पंद्रह, तो टोटल इस के हो गए आपके तीस मार्क्स। तो तीस मार्क्स के दो क्वेश्चन करने होते हैं। पांच क्वेश्चंस करने हैं आपको ढाई ढाई सौ शब्दों के, जिनका मार्क्स होगा सात एक क्वेश्चन का। और जो पहला यूनिट है वो कंपलसरी है, सारे क्वेश्चंस करने होते हैं। दस क्वेश्चन आएंगे आपको, एक नंबर का एक क्वेश्चन होगा और दस नंबर के टोटल हो जाएंगे। तो आपके होंगे तीस, पैंतीस और दस, तो टोटल हो गया तीस और पैंतीस, सिक्सटी फाइव और टेन, सेवेंटी फाइव। तो टोटल आपको सेवेंटी फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने हैं। अच्छा, ये जो बड़े क्वेश्चन हैं इनमें से आपको दो क्वेश्चन करने हैं। इनकी जो वर्ड लिमिट होती है वो होती है five hundred words, five hundred words. Same जो आपका पैटर्न है वो पेपर वन के लिए होगा। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे, हम अब सिलेबस के जो टॉपिक्स हैं उनके उनके हिसाब से हम अपना लेक्चर स्टार्ट करेंगे। Thank you.